जय हिंद दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए एनसीईआरटी का हमारा ये पूरा का पूरा सार है, जिसमें से हम आपको आज जो चैप्टर कराने वाले हैं, जिस चैप्टर के QUESTIONS हम आपको कराने वाले हैं, तो यहाँ पर hubli zone वालों के लिए सारे QUESTIONS बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो ये हमारा है मानव शरीर, यानी कि यहाँ पर system of human body body से हम आपके ये QUESTIONS करवा रहे हैं, जो कि अलग-अलग एग्जाम्स में पूछे गए हैं और इसी तरह के क्वेश्चन आपके ग्रुप डी में भी पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए पहला जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि महिला सेक्स हार्मोन कौन सा है, तो यहाँ पर महिला सेक्स हार्मोन जो है वो है यहाँ पर एस्ट्रोजन, और इसकी पूरी व्याख्या भी देखिए मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर देखिएगा आप, ये वाला देखिए कि कॉर्टेक्स में कई छोटे-छोटे अंडपुटिकाएँ पाई जाती हैं जो एस्ट्रोजन्स का रक्त में स्रावण करती हैं। गर्भनाल प्लेसेंटा भी एक अस्थायी अंतःस्रावी रचना होती है जो मानव chorionic gonadotropin, lactogen, oestrogen, progesterone, relaxin आदि स्रावित करती है। ठीक है, तो यहाँ पर इसको भी आपको ध्यान रखना है। ये देखिए एक लाइन और ध्यान रखिएगा, एस्ट्रोजन हार्मोन में स्टेडियोल हार्मोन भी प्रमुख होता है। स्त्रियों में रजोनिवृत्ति के पश्चात हार्मोन का उत्पादन समाप्त हो जाता है। अगला देखिएगा यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे कि शरीर का तापमान कौन नियंत्रित करता है, तो ध्यान रखिएगा जो हाइपोथैलेमस है ये हमारे शरीर का तापमान नियंत्रित करती है। यहाँ पर देखिए ये है हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस शरीर का ताप, भूख, प्यास, तंत्रिका तंत्र, लैंगिक आचरण, शरीर की सुरक्षा आदि का नियंत्रण करता है। ध्यान रखिएगा इनमें से कुछ भी आपसे पूछा जाता है। इसके द्वारा नौ ऐसे हार्मोन्स तत्व स्रावित किए जाते हैं जो पीयूष ग्रंथि के सात हार्मोन्स के स्त्रवण को नियंत्रित करके शरीर की वृद्धि, विकास, समस्थितिका जिससे कि होम्योस्टेसिस तथा उपापचय आदि सभी का नियमन और समन्वयन करते हैं। यह पीयूष ग्रंथि से स्वतंत्र कार्य कर सकती है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। थर्ड क्वेश्चन है यहाँ पर कि इलेक्ट्रो एन्सेफेलोग्राम यानी कि ईईजी निम्न में से किसकी निगरानी के लिए उपयोग होता है, तो यहाँ पर तो थर्ड का हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर वो हो जाएगा यहाँ पर मस्तिष्क की निगरानी के लिए ईईजी करवाया जाता है। ध्यान रखिएगा ईसीजी नहीं है, ये ईईजी है। अगला है मानव शरीर में क्या होता है, यानी कि मानव शरीर में कितना पानी होता है लगभग, तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया, तो यहाँ पर होता है लगभग सत्तर प्रतिशत मानव शरीर में क्या होता है, पानी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पूछा गया है आपसे, और ये एनसीईआरटी के सभी क्वेश्चन हैं तो इसलिए आपको ये अच्छे से पढ़ के जाने हैं, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर मानव तंत्र में इंसुलिन किसका यहाँ पर चयापचय यानी कि मेटाबॉलिज्म को नियंत्रित करता है, तो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा कार्बोहाइड्रेट के। और ये देखिए बीपीएससी प्री 2017 के क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन स्तन ग्रंथियों से दुग्ध का स्राव होने में भूमिका निभाता है, तो ये निभाता है आपका ऑक्सीटोसिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर मानव शरीर मस्तिष्क के बारे में निम्न कथनों में विचार कीजिए।
कि मस्तिष्क हृदय गति को नियंत्रित रखने के लिए उत्तरदायी है या शरीर के संतुलन के लिए उत्तरदायी है। तो यहाँ पर दोनों में से कौन सा उत्तर सही है तो यहाँ पर आपको बताना है। तो यहाँ सेवन्थ में हमारा आंसर हो जाएगा सी, यानी कि एक और दो दोनों ही यहाँ पर सही है कि मस्तिष्क जो है हृदय गति को नियंत्रित रखने के लिए उत्तरदायी है और यह शरीर के संतुलन के लिए भी उत्तरदायी है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? तो यहाँ आठवें में हमारा आंसर हो जाएगा सी, यानी कि छोटी आंत में। खट्टे स्वाद के लिए कोशिकाएं जीवा के किस भाग में होती हैं? तो नाइन्थ में हमारा आंसर हो जाएगा सी, यानी कि पार्श्व भाग में होती हैं। अगला क्वेश्चन है, लार निम्न में से किसके पाचन में सहयोग करती है? तो यहाँ दसवें में आंसर हो जाएगा स्टार्च के पाचन में। पशु प्रोटीन को प्रथम श्रेणी का प्रोटीन माना जाता है क्योंकि यह पशु क्योंकि यह तो यहाँ पर ग्यारहवें में हमारा आंसर हो जाएगा क्योंकि यह अनिवार्य अमीनो अम्ल से भरपूर होता है। तो S S C C G L tier first में ये क्वेश्चन पूछा गया है आपके। अगला है यहाँ पर अमीनो अम्ल, अमीनो एसिड की आवश्यकता किसके संश्लेषण के लिए होती है? तो बारहवें में हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर प्रोटीन के संश्लेषण के लिए यहाँ पर आवश्यकता इनकी बहुत ज़्यादा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव वृक्क के कार्य से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। वृक्क के उत्सर्ग अपनयन के पश्चात स्वच्छ रक्त वृक्कीय धमनी से वापस जाता है और बोमन संपुट से निष्प-, निस्यंदित द्रव लघु नलिकाओं से गुजरता है, जहां अधिकांश ग्लूकोज का पुनरावशोषण होता है तथा वृक्कीय शिरा में रक्त के पास वापस भेजा जाता है। तो यहाँ कौन सा कथन सही होगा? तो तेरहवें में हमारे यहाँ पर एक और दो दोनों ही कथन यहाँ पर बिल्कुल सही हैं। आई एस दो हज़ार दो का क्वेश्चन है ये। मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो फोर्टीन में हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर डायलिसिस कहा जाता है। जैसे कि किसी की किडनी यहाँ पर ख़राब हो जाती है तो उसे डायलिसिस दिया जाता है, उसके रक्त को शुद्ध किया जाता है। डायस्टेज एंजाइम का स्रोत कौन सा है? तो यहाँ पंद्रहवें में हमारा आंसर हो जाएगा ए, यानी कि लार ग्रंथि। नेक्स्ट है यहाँ पर पित्त का स्रोत क्या है? तो सोलहवें का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पर बी, यानी कि यकृत है, यानी कि लीवर है। यूरिया किस में संश्लेषित होता है? तो ध्यान रखिएगा यूरिया जो है यहाँ पर यकृत में संश्लेषित होता है। नेक्स्ट यहाँ पर मानव जठर में प्रोटीन पाचन के लिए अनुकूलतम जो परिवेश है वो कौन सा है? तो यहाँ अठारहवें का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अम्लीय परिवेश है। S S C C G L दो हज़ार छः का क्वेश्चन है ये। निम्न में से यहाँ पर कौन सा सही है? तो यहाँ देखिएगा उन्नीसवें का जो यहाँ पर देखिए शरीर में रक्त किडनी के माध्यम से मिल जाता है, नहीं बिल्कुल गलत है। शरीर में सारा रक्त किडनी के माध्यम से गुजरता है, ये भी बिल्कुल गलत है। सी नंबर है हमारा, शरीर में सारा रक्त किडनी के माध्यम से शुद्ध होता है, बिल्कुल शरीर में सारा रक्त जो है किडनी के माध्यम से शुद्ध होता है, ये बिल्कुल सही कथन है। अब ये देखिए यूपीएससी प्री 1994 में पूछा गया है, लेकिन बहुत अच्छा क्वेश्चन है। वृक्क से प्रति मिनट औसत रक्त प्रवाह कितना होता है? तो यहाँ ट्वेंटी में हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर बारह सौ सीसी।
निम्न में से कौन मानव गुर्दे का सामान्य कार्य नहीं है? तो ट्वेंटी वन में हमारा आंसर हो जाएगा बी, यानी कि रक्त में शर्करा की मात्रा का नियंत्रण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि एंजाइम मूलतः क्या है, यानी कि एंजाइम मूल रूप से क्या है? तो एंजाइम मूल रूप से जो है प्रोटीन होते हैं। निम्न में से कौन सा एंजाइम ग्लूकोज को एथेनॉल में परिवर्तित करने को प्रेरित करता है? तो यहाँ ट्वेंटी थ्री में हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ जाइमेज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि जैविक सिस्टम, लिविंग सिस्टम से रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज़ यानी कि कैटलाइज करने में उत्तरदायी पदार्थ कौन सा है? तो ट्वेंटी फोर में हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर एंजाइम है। लिपिड्स का पाचन निम्न में से कुछ की उपस्थिति में होता है, यानी कि पित्त, लाइपेसेज या पेप्सिन किसकी उपस्थिति में होता है? तो यहाँ पच्चीसवें में जो हमारा आंसर हो जाना है वो हो जाना है यहाँ पर आपका पित्त अम्ल और यहाँ लाइपेसेज की उपस्थिति में ही ये होता है, पेप्सिन की उपस्थिति में ये नहीं होता है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा मानव तंत्र में निम्न में से कौन सा पाचक एंजाइम यहाँ पर नहीं है? तो छब्बीसवें में हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर गैस्ट्रिन जो है पाचक एंजाइम नहीं है। हमारे आहार में सभी प्रोटीनों का पाचन केवल क्षुद्रांश में होता है, एक और दूसरा कारण है यहाँ अग्नाशय से प्रोटीनों का पाचन करने वाले एंजाइम को क्षुद्रांत में छोड़ा जाता है। तो यहाँ देखिएगा इसका आंसर हम आपको बता देते हैं। यहाँ पर देखिए आपका यहाँ पर ए तो आपका गलत है, लेकिन आर जो है वो आपका बिल्कुल सही है, यानी कि यहाँ पर देखिए आपका जो अग्नाशय से प्रोटीनों का पाचन करने वाले एंजाइम को क्षुद्रांत में छोड़ा जाता है। अगला है यहाँ पर देखिएगा क्वेश्चन, इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। ये देखिए स्टार्च को जल अपघटन से ग्लूकोज यानी कि हाइड्रोलिसिस स्टार्च बनाने वाला एंजाइम कौन सा है? तो अट्ठाईसवें में हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर एमाइलेज है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पर कि मानव शरीर में पुच्छ कौन सी संरचना से संलग्न होता है? तो पुच्छ यहाँ पर देखिए ये क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, I S दो हज़ार सात का क्वेश्चन है ये। तो इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पर बृहदांत्र। मानव रक्त की श्यानता का कारण क्या है? तो यहाँ पर मानव रक्त की जो श्यानता का कारण है कि रक्त में मौजूद प्रोटीन जो है वो इसकी श्यानता का कारण है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे और ये सारे क्वेश्चन NCERT based question थे, तो इसीलिए इन क्वेश्चंस को ज़रूर पढ़कर जाइएगा एग्जाम से पहले।